जय Hind students, welcome back again. This is Divyanshu Pandey. North Korea और Russia के बीच में अभी high level talk military cooperation से रिलेटेड कंडक्ट की गई है, जहां पर Russia के प्रेसिडेंट Vladimir Putin और North Korea के head of state Kim Jong Un के बीच में एक हाई लेवल टॉक को कंडक्ट किया गया है। तो इस टॉक का, इस बायलैटरल समिट का जो है वैश्विक स्तर पर क्या प्रभाव पड़ेगा, इसको हम आज के सेशन में जानेंगे। हम सभी जानते हैं कि North Korea और Russia दोनों ही एक नेबरिंग स्टेट हैं, कंट्रीज हैं, जहां पर दोनों एक दूसरे के साथ बॉर्डर भी साझा करते हैं और कहीं ना कहीं इनके इंटरेस्ट सेम हैं, मिला करते हैं, क्योंकि दोनों के ही दुश्मन देश अमेरिका है। अमेरिका जहां पर North Korea को सबसे ज्यादा प्रभावित करने की कोशिश किया रहता है, वहीं पर Russia यूक्रेन वॉर अभी चल रहा है, जिसको 18 महीने पूरे हो चुके हैं। तो Russia को एक और सपोर्ट की जरूरत है और Russia ने इसीलिए इस बायलैटरल टॉक को North Korea के Kim Jong Un के साथ कंडक्ट किया, जहां पर North Korea का पूरा डेलीगेशन Russia के मॉस्को में गया और उन्होंने जो है इस बायलैटरल टॉक को आपका कंडक्ट किया। पूरे विश्व की निगाहें इस आपके टॉक पर थी, जहां पर लगभग चार घंटे तक इस वार्ता को आपका किया गया और इन्होंने डिफेंस में, स्पेस सेक्टर में, एग्रीकल्चर, ट्रेड में काफी महत्वपूर्ण बातें की और नई नई डील्स भी आपकी की हुई हैं। वहीं पर यह कहा जा रहा है कि Russia, the facilities were built to receive launch vehicles, conduct pre-launch operations, launches and post-launch operations. Okay, TASS reported, uh, जो कि एक तास Russia की न्यूज एजेंसी, उनके द्वारा रिपोर्ट किया गया है। मेनली Russia और North Korea अब ये चाहते हैं कि ये मिलिट्री में और स्पेस कोऑपरेशन में एक साथ आए और एक दूसरे के साथ मिलकर जितने भी इंपॉर्टेंट इंजन्स होते हैं, रॉकेट टेक्नोलॉजी होती है, उसको डेवलप करें और डेवलप करके स्पेस को एक्सप्लोर करें, क्योंकि आप जानते हो कि ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में जिसका स्पेस साइंस में जो है पकड़ है, वही विश्व में जो है पकड़ बनाए रख सकेगा। Russia North Korea के द्वारा आपका कहा गया है कि लॉट्स ऑफ इंटरेस्टिंग प्रोजेक्ट्स हैं जिसको हम एक दूसरे के साथ चला सकते हैं, और North Korea ने कहा कि हम पूरा और Unconditional Support Russia को प्रोवाइड करेंगे, जिससे कि एक दूसरे की जो रिलेशनशिप है वो काफी स्ट्रांग हो पाएगी। Russia के द्वारा वहीं पे कहा गया है कि ट्रांसपोर्टेशन, एग्रीकल्चर कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट एरियाज है जहां पर दोनों एक साथ मिलकर कार्य कर सकते हैं और एक दोनों देशों की इकोनॉमी को बेहतर कर पाएंगे। अगर मैं इकोनॉमी की बात करूं दोनों देशों की, तो Russia की इकोनॉमी पहले से भी अच्छी नहीं रही है और Russia यूक्रेन वॉर में उनको सबसे ज्यादा धक्का लगा हुआ है। वहीं पर North Korea के ऊपर काफी सैंक्शंस अमेरिका ने लगाया है, जिससे कि उनकी इकोनॉमी सबसे ज्यादा प्रभावित रहती है। इसलिए ये दोनों देश एक दूसरे के साथ आए हैं, क्योंकि इन दोनों को इस समय एक दूसरे की सबसे ज्यादा आवश्यकता है।
अभी जी ट्वेंटी समिट आपकी हुई थी जहां पर Russia के प्रेसिडेंट Vladimir Putin नहीं आ पाए थे क्योंकि उनको अपने देश को देखना है और Russia यूक्रेन के कॉन्फ्लिक्ट को भी देखना है। Russia हमेशा बसता है कि Russia यूक्रेन वॉर ना कहा जाए बल्कि Russia यूक्रेन कॉन्फ्लिक्ट कहा जाए। इसी प्रकार से इन्होंने कहा कि ह्यूमैनिटेरियन एड और वर्किंग एज इक्वल्स के प्रोस्पेक्टिव को लेकर हमको आगे बढ़ना पड़ेगा, तभी हम कुछ बेहतर कर पाएंगे। 1950 से लेकर 1953 में तक जो आपकी कोरिया वॉर चली थी, फिर कोरिया का स्प्लिट हुआ था North Korea और साउथ कोरिया में। North Korea को सपोर्ट यू, यूएसएसआर यानी कि उस समय का सोवियत यूनियन कर रहा था अपने हथियारों के माध्यम से। तो सो, North Korea के पास जो भी हथियार हैं वो ज़्यादातर रशियन मेड हैं और चाइनीज मेड हैं, क्योंकि ये दोनों देश North Korea को सबसे ज़्यादा आपका हम कह सकते हैं कि सपोर्ट किया करते हैं। अगर आप इस मैप को देखो तो इस मैप में आप सबसे पहले इस North Korea को देख पाओगे। इनका ये कैपिटल है प्योंगयांग, ओके। Russia के कैपिटल मॉस्को है जो कि काफी फार ईस्ट में आपकी लोकेटेड है। वहीं पर Russia का ये आपका एक शहर है व्लादिवोस्तोक। ये जो आपकी रेड लाइन जा रही है जिसको आप ये देख पा रहे हो, ये बॉर्डर लाइन है दोनों देशों की। फिर यहीं पर आपका इस तरफ North Korea के साउथ में आपका जापान आ जाता है, फिर और उस तरफ आपका आ जाता है साउथ कोरिया। यहीं पर अमेरिका के बेसिस भी हैं। Russia अमेरिका दोनों देश आमने सामने बेरिंग स्ट्रेट पर हैं। तो ये जो जियोग्राफिकल लोकेशन है काफी अहम रह जाती है और Russia को चाहिए कि Russia को एक कोई सहयोग दे, वो भी अनकंडीशनल। अभी इलेवेंथ सितंबर को North Korea ने अपना जो है एनिवर्सरी भी मनाई है और उसी दिन उनके द्वारा जो है उनकी एक टैक्टिकल न्यूक्लियर सबमरीन को भी लॉन्च किया गया है और ये दिखाता है कि North Korea अपने डिफेंस में काफी आगे बढ़ रहा है। डिफेंस के साथ इनको स्पेस एक्सप्लोरेशन करना है, उसके लिए North Korea को किसका साथ चाहिए? Russia का चाहिए, क्योंकि Russia स्पेस साइंस में काफी आगे है। वहीं पर अमेरिका द्वारा कहा गया है कि won't hesitate to impose additional sanctions. तो अमेरिका के जो हम कह सकते हैं कि स्पोक्स पर्सन है उनके द्वारा ये चेतावनी दी गई है कि North Korea अगर किसी भी प्रकार के आर्म डील के साथ जाएगा Russia के साथ तो दोनों के ऊपर हम, हम अन्य नए सैंक्शंस लगा देंगे। तो अमेरिका के द्वारा ये धमकी दी गई है। बात करते हैं North Korea Russia अमेरिका की। North Korea Russia एक खेमे में और अमेरिका दूसरे खेमे में है, जहां पर हम देख सकते हैं कि Russia North Korea बॉर्डर भी शेयर करते हैं और यहाँ पर आपकी जो है रेल लाइन भी चला भी करती है, जिससे कि Russia को काफी सपोर्ट भी मिलेगा। और Russia चाहता है कि इस Russia यूक्रेन वॉर में जहां पर उनको एमुनिशन की आवश्यकता है उसकी क्षतिपूर्ति North Korea के द्वारा की जा सकेगी। तो ये था मिलिट्री कोऑपरेशन और स्पेस एक्सप्लोरेशन से रिलेटेड बायलैटरल टॉक जिसको दोनों देशों के मध्य किया गया है। आप सभी defence aspirant SSBCrackExams के इंटरव्यू, और रिटर्न कोर्सेज में एनरोल होकर अपनी तैयारी पूरी करिए। वॉर टेन कोड का यूज कर लीजिए जिससे कि आपको टेन परसेंट का फ्लैट डिस्काउंट मिले। जय हिंद।
अगर आप एक डिफेंस एस्पिरेंट हैं और SSB Interview, NDA, CDS, AFCAT जैसे एग्जाम्स के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो आप SSBCrackExams के कोर्स को चेक करना ना भूलें। आप हमारी लर्निंग एप्लीकेशन को गूगल प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं।